नमस्कार दोस्तों, newsviralsk के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए लाया हूँ दो चर वाले रैखिक समीकरण। ठीक है दोस्तों, दो चर वाले रैखिक समीकरण चैप्टर से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं मैं उसको आपके सामने में शेयर करूंगा, जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों इसी में से क्वेश्चन लिया जाएगा एग्जाम में, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक देखें और लाभ उठाएं। चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न है रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं है। ठीक है, रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता है तो वह क्या होता है? तो ये असंगत होता है, असंगत होता है। तो अगला प्रश्न हम देखते हैं, अद्वितीय हल वाला युग्मपद रैखिक समीकरण कहलाता है, क्या कहलाता है? तो ये आ, संगत होता है। ठीक है, ये संगत होगा। अद्वितीय हल वाला युग्मपद जो रैखिक समीकरण होगा वो संगत होता है। ठीक, आ, इसको ऐसे भी कह सकते हैं, अद्वितीय हल कब होता है? जब ए वन बट्टे ए टू बराबर नहीं बी वन बट्टे बी टू होता है, तो इस कंडीशन में क्या होता है? एक अद्वितीय हल होता है और युग्म क्या होता है? संगत होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, असंगत समीकरण युग्म का हल होता है। तो असंगत समीकरण युग्म का हल क्या होता है? कोई नहीं हल होता, यानी शून्य होता है, कोई नहीं हल होता है। ठीक है, कोई हल नहीं। ठीक, इसका ये आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न हमारे सामने में है, के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण युग्म, ठीक है, दो एक्स माइनस वाई माइनस तीन, ठीक है, बराबर शून्य, या दो के प्लस सात एक्स माइनस पाँच बराबर शून्य का एक एकमात्र हल, ठीक है, एकमात्र हल x बराबर एक और y बराबर एक है। इस सवाल को बनाते हैं। तो जिस समीकरण में देखिए k का मान है उसमें मान रखिए। चलिए x की जगह पर रखना है एक, सॉरी यहाँ पर y होना चाहिए, ठीक, यहाँ पर y होगा, y की जगह पर रखना है माइनस एक माइनस पाँच बराबर शून्य, ठीक है। ये हो गया दो के माइनस सात माइनस पाँच बराबर शून्य, दो के बराबर ये दोनों उड़ करके उस साइड चला जाएगा तो माइनस सात माइनस पाँच माइनस बारह हुआ तो प्लस बारह हो जाएगा, तो के बराबर हो गया बारह बट्टे दो, इसका जवाब होगा छः। ठीक है दोस्तों, इसका जवाब आया छः। चलिए अगला प्रश्न है, दस पर पावर दो वाई है बराबर पच्चीस है तो दस पर पावर माइनस वाई, ठीक है, ten to the power minus y बराबर है, तो इसका मान क्या होगा ये देखना है। चलिए सबसे पहले क्या करना है, इसको पावर के रूप में लिखा जाए। चलिए सवाल में है दस पर पावर टू वाई, इसको क्या लिख सकते हैं, पाँच पर पावर दो लिख सकते हैं, पाँच पर पावर दो, ये दो और दो कट जाएगा, यानी दस पर पावर वाई बराबर पाँच हुआ। ठीक। अब क्या करना है, इसको माइनस में जब हमको दिखाना पड़ेगा तो दस पावर माइनस कब होगा, एक बट्टे दस पर पावर माइनस वाई बराबर हो जाएगा क्या, पाँच, ठीक है, बट्टा एक। चलिए अब हमको दिखाना है क्या, दस पावर माइनस वाई बराबर कितना होगा, तो एक बट्टे पाँच। समझ में आया। यहाँ पर देखिए दस पावर दो वाई बराबर पच्चीस है, तो पच्चीस को तो हम लिख सकते हैं पाँच पावर दो के रूप में, ऐसा किए हैं तो दस पावर ये पा, पावर दो और पावर दो इधर दोनों कट गया, दस पावर वाई बचा बराबर पाँच बचा, ठीक है। अगर y को निगेटिव में, हमारे पास देखिए यहाँ पर हमको निगेटिव में जाना है, तो निगेटिव में जब जाएंगे तो y को जब हम नीचे रखते हैं तो y पर पावर, अभी y में प्लस लगा हुआ पावर, जो ही हम नीचे जाएंगे, मतलब अभी अंश के रूप में है, जब हर में जाएंगे नीचे जाएंगे एक बट्टे के रूप में जब चल चला जाता है तो क्या होता है कि पावर माइनस में चला जाता है, ठीक है। अब फिर माइनस को सीधा करके लिखेंगे तो नीचे वाले को ऊपर ले जाएंगे तो ये भी उलट जाएगा ना, तो एक बट्टे पाँच हो जाएगा, ठीक। चलिए चलिए अगला प्रश्न है, सरल रेखाएं x बराबर दो y बराबर, ठीक है, माइनस दो है, तो ये क्या है, एक दूसरे के लंबवत है या एक दूसरे के समांतर है, इसको देखना है। ठीक है, तो आप देखिए अगर हमारे पास एक समीकरण, सॉरी एक ग्राफ हम जब बनाते हैं तो ये होता है एक्स एक्सिस, एक्स डैश, ये वाई और वाई डैश होता है, ये जीरो होता है। तो x बराबर दो एक दो ऐसे करके हम लोग चलते हैं। ठीक, तो यदि x पर दो होगा और y हमको जाना है नीचे की तरफ आएंगे दो, इधर से माइनस वाला होता है ना, ऊपर में प्लस वाला चलता है, इधर बायां साइड माइनस है, ठीक है, ये ऐसे चलता रहता है। तो x पर दो y पर माइनस दो, ऐसे नीचे आना है, ठीक है, ये दो तक जाना है। आप देखिए एक दूसरे के क्या हुआ, ये सरल रेखाएं x बराबर दो और y एक दूसरे के क्या हुआ, यहाँ पर देखिए ये इस रेखा इस पर क्या है, लंब के रूप में होता है। क्या होता है, एक दूसरे के लंबवत होता है। इस कंडीशन में एक दूसरे के लंबवत आंसर आएगा। चलिए दोस्तों अब अगला प्रश्न फिर हमारे सामने है, आश्रित समीकरण के युग्म का हल होगा। तो आश्रित समीकरण के युग्म का हल क्या होता है, तो इसका आश्रित समीकरण के युग्म का हल जो होता है वो अनेक हल होता है। ठीक है, इसका क्या होता है, अनेक हल होता है। आश्रित समीकरण एक प्रकार से ये समझिए संपाती टाइप का होता है, तो इसका अनेक हल होता है। अगला प्रश्न है, सरल रेखा x बराबर माइनस दो तथा y बराबर तीन का कटान बिंदु क्या है। ठीक है, तो कटान बिंदु को हम कैसे दिखाते हैं दोस्तों, आप फिर एक बार चलिए ऐसे हम लोग ग्राफ जो बनाते हैं जीरो रखे हैं, ये इधर, इधर x और इधर x डैश, इधर y और इधर y डैश, ऐसा ही होता है। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार ऐसे करके लिखते हैं। इधर माइनस में जाएगा, इधर फिर पॉजिटिव होगा, ऐसे ही होता है ना, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन। ठीक है, अब चलिए x बराबर माइनस टू, तो x को माइनस दो यहाँ रखना है और y तीन है, तो देखिए ऐसे अभी जो समझ रहे हैं इसे आपको ग्राफ बनाने में भी आसानी होगा, ग्राफ भी आप यहाँ से सीख रहे हैं, ग्राफ बनाने का तरीका भी सीख रहे हैं। X बराबर माइनस दो, तो x में आप इधर तो जा नहीं सकते हैं, दाहिना साइड जो होता है पॉजिटिव होता है, बायां साइड निगेटिव होता है, तो माइनस में चलिए यहाँ पहुँच गए। और y बराबर तीन है, तो y का मान या तो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। अगर पॉजिटिव में होगा तो ऊपर जाएंगे, निगेटिव होगा तो नीचे जाएंगे। तो ऊपर जाना है ठीक, इसके सामने यहाँ तक पहुँचना है, तीन तक पहुँचेंगे ना, तो इस कटान बिंदु का क्या नाम होता है, तो कटान बिंदु का नाम आपको पता होगा कि पहले हम x लिखते हैं माइनस दो, और फिर y लिखते हैं, यानी दो कॉमा तीन, ठीक है, दो कॉमा तीन जो है ये कटान बिंदु होगा। लेकिन दोस्तों ये ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो ऑब्जेक्टिव प्रश्न में इतना कुछ नहीं करना है, बस आपको क्या लिखना है, x कॉमा वाई बराबर क्या होता है, पहले x को रखिए माइनस दो और y को रखिए तीन, यही इसका कटान बिंदु हो गया। सीधा इसको बना देना है, इतना कुछ करना नहीं, इतना हम जो बताए हैं आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बताएं ताकि इसको आप समझ जाएं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं फिर। दो के माइनस वन माइनस के, सॉरी दो के माइनस वन कॉमा के, समीकरण इतना का हल है तो के का मान ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ पर भी बिल्कुल आसान चीज़ है, थोड़ा कंफ्यूजन किया है। तो यहाँ पर जो देखे हैं ब्रैकेट में जो लिखा है ये कटान बिंदु है, इसको ध्यान से देखिए, दो के माइनस वन ये एक्स का वैल्यू हुआ और के जो हुआ ये वाई का वैल्यू हुआ, ठीक है। ये वैल्यू को इसमें पुट कर देंगे, हमारा आंसर चला आएगा। ये पहला जो होता है एक्स एक्सिस को दर्शाता है और ये वाई एक्सिस को, ठीक है। तो पहला हुआ एक्स वाला, दूसरा हुआ वाई वाला। तो एक्स की जगह पर आप रख दीजिए समीकरण में, कुछ नहीं करना है, दस एक्स माइनस नौ वाई पहले हम उतार लेते हैं एक बार, दस गुने एक्स की जगह पर क्या रखना है, दो के माइनस वन माइनस नौ इंटू के होगा ना, बराबर बारह होगा। अब देख लीजिए इसको क्या करते हैं, दस दूनी बीस के और माइनस दस एक दस माइनस नौ के बराबर बारह। चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको ये और ये बीस के में से नौ के गया, कितना बचा, ग्यारह के बचा, ठीक है, और बारह के अपने जगह पर वैसे ही पड़ा है, इसको बोलिए इधर जाने के लिए, ठीक है। इधर जाएगा तो माइनस में जो रहता है तो बराबर को क्रॉस करेगा, पार करेगा तो ये माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है, दस, यानी हो गया कितना, ग्यारह के बराबर कितना हुआ, बारह दस बाईस, इसीलिए के बराबर क्या होगा, बाईस बट्टे ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है। तो हमारा ये के का वैल्यू जो है दो आएगा। तो ऑप्शन इसका जब ए बी सी और डी करके ऑप्शन रहेगा, पाँच दो सात नौ, तो ये दो वाला में हम टिक लगा देंगे, ठीक है, ऐसे ही बनता है। चलिए, एक रैखिक समीकरण जिसका कोई हल नहीं होता, एक रैखिक समीकरण जिसका कोई हल नहीं होता है, रैखिक समीकरण का युग्म होता है, क्या हल होता है, जब कोई हल होगा ही नहीं, जब रेखाएं समांतर हो जाएंगे, ठीक है, जब रेखाएं समांतर होता है तब कोई हल नहीं होता, ठीक। तो जब कोई हल नहीं होगा तो क्या होगा, ठीक है, तो युग्म क्या हो गया, असंगत होगा, ठीक है, उस कंडीशन में युग्म जो होता है वो असंगत हो जाता है। जब कोई हल होगा ही नहीं तो युग्म क्या होगा, असंगत होगा। चलिए अगला प्रश्न है, रैखिक समीकरण युग्म x प्लस दो वाई बराबर पाँच है तथा तीन एक्स प्लस बारह वाई बराबर दस का हल होगा, इसका हल क्या होगा? ठीक है, तो इसका हल जो होगा उसको हम देखते हैं। ऑप्शन में ऐसा हो सकता है कि हल कोई नहीं होगा, अनंत हल होगा या एकल हल होगा। तो उस कंडीशन में हम लोग पहले चेक करते हैं, ए वन बटे ए टू करके चेक कीजिए। ए वन बटे ए टू बराबर होता है एक बट्टे तीन, उसके बाद बी वन बट्टे बी टू चेक कीजिए तो दो बट्टे बारह यानी एक बट्टे छः, सी वन बट्टे सी टू चेक करते हैं तो ये होता है पाँच बट्टे दस, एक बट्टे दो, यानी देखिए तीनों अलग अलग हो गया। ए वन बट्टे ए टू बराबर नहीं बी वन बट्टे बी टू बराबर नहीं सी वन बट्टे सी टू। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ठीक है, इस कंडीशन में होगा रेखाएं प्रतिच्छेदी होंगे। ठीक है, और जब रेखाएं प्रतिच्छेदी होंगे तो क्या होगा, एकल हल होगा, बस एकल हल होगा। तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि अद्वितीय हल होगा, एक अद्वितीय हल होता है इस कंडीशन में। ठीक है, एकल हल होगा मतलब मात्र एक हल होगा, एक एक्स का मान आएगा, एक वाई का मान आएगा। तो दोस्तों दो चर वाले रैखिक समीकरण के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न थे, VVI क्वेश्चन, वो आपके साथ मैंने शेयर कर दिया। और आपसे आग्रह है कि इसे आप अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। और यदि आपको इसका लिस्ट चाहिए, कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे सीधे कांटेक्ट कर सकते हैं। यह हमारा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है, इस पर आप सीधे हमसे कांटेक्ट कीजिए। मैं आपको जितने भी इसका लिस्ट है सारा प्रोवाइड कर दूंगा, प्लेलिस्ट प्रोवाइड कर।